हेलो बच्चों, मैं पूनम राठौड़ Rajasthan सरकार और वेदांता के C S R initiative ई कक्षा में आपका स्वागत करती हूँ, जिसके टेक्निकल पार्टनर है मिशन ज्ञान। तो बच्चों, हम चैप्टर पढ़ चुके थे द Tsunami. आज हम बच्चों उसके क्वेश्चन एंड आंसर्स करने वाले हैं। तो फटाफट कॉपी पेन लेकर बैठिए, हम क्वेश्चन एंड आंसर शुरू करते हैं। देखिए बच्चों, फर्स्ट देखिए true false, say whether the following are true और फॉल्स। आपको बताना है ट्रू या फॉल्स। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, Ignatius lost his wife, two children, his father in law and his brother in law in the tsunami. तो इग्नेशियस जो था बच्चों, उसने किस किस को खोया? अपनी वाइफ को, अपने दो बच्चों को, अपने फादर इन लॉ और अपने ब्रदर इन लॉ को सुनामी में उसने खो दिया था। ट्रू। देखिए, Sanjeev made to safety after the tsunami के संजीव ने सुनामी जाने के बाद क्या सेफ्टी, सुरक्षा के लिए दौड़ा था वो, ठीक है, फॉल्स। थर्ड देखिए, मेघना was saved by a relief helicopter. मेघना को किसने बचाया था? रिलीफ हेलीकॉप्टर ने बचाया था। आगे चलते हैं। Alma's father realised that a tsunami was going to hit the islands. Almas के फादर को ये रियलाइज हो गया था, महसूस हो गया था कि सुनामी जो है वो अब आने वाली है। ट्रू। फिफ्थ क्वेश्चन देखिए, her mother and aunts were washed away with the tree that they were holding on it. ठीक है, तो उसके जो मदर है, उसकी जो चाचियाँ थी, ठीक है, वो उस पेड़ के साथ ही सुनामी उनको बहाकर ले गई थी। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टू देखिए बच्चों, Why did Tilly's family come to Thailand? Tilly का जो परिवार था वो थाईलैंड क्यों आया था? Tilly's family came to Thailand to celebrate Christmas at a beach resort. वो क्या सेलिब्रेट करने आए थे? क्रिसमस मनाने आए थे बच्चों। थर्ड देखिए, What were the warning signs that both Tilly and her mother saw? कौन कौन से ऐसे चेतावनी वाले साइन देखे थे उन्होंने, ठीक है, किसने? टिली ने और टिली के मदर ने बच्चों, ठीक है। Both Tilly and her mother saw the sea rising and swelling up, forming whirlpools. उन दोनों ने देखा कि जो समुद्र है वो उनकी तरफ ऊपर उठ रहा है और उसमें झाग बन रहे थे। आगे चलते हैं। Fourth question, do you think Tilly's mother so alarmed by them? क्या आपको ऐसा लगता है कि टिली की मदर चिंता में हो गई थी? ठीक है, no I don't think Tilly's mother was alarmed by them. हम ऐसे सोचते हैं, मैं ऐसे सोचता हूँ कि टिली की जो मदर है वो चिंता में नहीं थी, ठीक है, वो भयभीत नहीं हुई थी। But seeing her daughter so frightened, लेकिन अपनी बेटी को इतना डरा हुआ जब उन्होंने देखा, she thought something serious was going on. तब उनको ऐसा लगा कि नहीं, जरूर कोई सीरियस मैटर है, तभी ऐसा कुछ हो रहा है। आगे चलते हैं। Where had Tilly seen the sea behaving in the same strange fashion? Tilly ने बच्चों ये सब चीज़ें कहाँ देखी थी? यानी हमने जैसे स्टोरी में पढ़ा था, टिली स्मिथ ने ये कहाँ देखा था ऐसा बिहेवियर वाटर का, ठीक है। तो आंसर है Tilly had seen the sea behaving in the same strange fashion in her geography class in a video on tsunami in English. उसने कहाँ देखा था बच्चों? यस, हम स्टोरी में पढ़ चुके हैं कि टिली ने अपनी ज्योग्राफी की क्लास में जो वीडियो चला था सुनामी का, तो ये सारी चीज़ें उसने देखी हुई थी, इसी वजह से वो आभास कर पाई, वो जान पाई कि सुनामी आ रही है, और उसने क्या किया, अपनी ब्रेवरी की वजह से कई लोगों की जान बचाई थी।
Six question, where did the Smith family and the others on the beach go to escape from the tsunami? कि वो सब स्मिथ फैमिली और बाकी के जो लोग थे वो जान बचाने के लिए, सुनामी से अपनी जान बचाने के लिए कहाँ गए थे? The Smith family, ठीक है, and the other on the beach went to the third floor of the hotel to escape from the tsunami. यानी वो होटल के बच्चों थर्ड फ्लोर पे चले गए थे अपने आप को सुनामी से बचाने के लिए। Seventh question, how do you think her geography teacher felt when he heard about what Tilly had done in Phuket? ठीक है, तो आप क्या सोचते हैं कि ज्योग्राफी टीचर को कैसा महसूस हुआ होगा जब वो उन्होंने ये सुना होगा कि टिली ने इतना बहादुरी का काम किया था? I think her geography teacher must have been proud of Tilly. हम ऐसा सोचते हैं, मैं ऐसा सोचता हूँ कि टिली को क्या होगा, यानी उसके जो टीचर है उनको टिली पे बहुत प्राउड महसूस हुआ होगा, गर्व महसूस हुआ होगा, ठीक है। When he heard, जब उन्होंने ये सुना था about what she had done in Phuket, के उन्होंने किस तरीके से कितने लोगों की जान बचा ली थी, ठीक है। आगे चलते हैं, एट्थ क्वेश्चन देखिए, in the tsunami one lakh fifty thousand people died, how many animals died? कि इसमें सुनामी में क्या हुआ था बच्चों, डेढ़ लाख से ज़्यादा लोग मारे गए थे, ठीक है, लेकिन उसमें एनिमल्स कितने मारे गए? तो आंसर है not many animals were reported dead. ऐसा आया था कि ज़्यादा जानवर के मरे होने की सूचना उसमें नहीं थी। चलते हैं, how many people and animals died in Yala National Park? Yala National Park में कितने लोग और कितने जानवर जो थे बच्चों सुनामी की चपेट में आए थे, मारे गए थे? 60 पीपल, ठीक है, 60 लोग, and 2 animals died in Yala National Park. Tenth question, what do people say about the elephants of Yala National Park? लोगों ने क्या बात बताई किसके बारे में बच्चों? याला नेशनल पार्क में जो एलिफेंट थे उनके बारे में। पीपल से, लोग कहते हैं that the three elephants of Yala National Park ran away from the Patanangala beach about an hour before the tsunami hit. कि सुनामी आने वाली थी उससे एक घंटे पहले ही याला नेशनल पार्क से तीनों एलिफेंट क्या थे, वहां से भाग गए थे। Eleventh, what did the dogs in Galle do? The dogs in Galle did not go for their daily run on the beach. यानी उस दिन जो डॉग थे वो बाहर अपने डेली रन के लिए, यानी रोज जो वो घूमने जाया करते थे, उस दिन वो नहीं गए थे। क्वेश्चन नंबर 12 देखिए बच्चों, when he felt the earthquake do you think Ignatius immediately worried about a tsunami? जब उन्होंने अर्थक्वेक महसूस किया किसने, इग्नेशियस ने, आप सोचते हैं कि वो वरिड था, वो चिंता में हुआ था? Give reasons for your answer. Answer देना है आपको, इसके कारण बताने हैं। Which sentence in the text tells you that the Ignatius family did not have any time to discuss and plan their course of action after the tsunami struck? तो इसमें कौन सा सेंटेंस जो है जिससे हमें पता चलता है कि उनके पास ज़्यादा समय नहीं था डिस्कस करने का? चलते हैं, आंसर है बच्चों, when he felt the earthquake, जब इग्नेशियस को लगा कि क्या था, भूकंप आ रहा है, I think मैं सोचता हूँ Ignatius did not get worried about a tsunami, तो सुनामी के बारे में वो ज़्यादा चिंतित नहीं हुआ थे। The first reason is this that he ensure the safety of the television. सबसे पहले जैसा कि हमने स्टोरी में पढ़ा था, इग्नेशियस ने क्या किया था, अपने टीवी को उतार कर नीचे रखा था। The second is that the family rushed out of the house. दूसरा ये कारण था कि जो परिवार था वो सुनामी से बचने के लिए घर से बाहर दौड़ गया था। आगे चलते हैं। In the chaos and confusion, यानी इतनी अव्यवस्था और उलझन थी, two of his children caught hold of their mother's father. दो बच्चों, इग्निशियस के, के दो बच्चों ने अपने नाना जी का हाथ पकड़ा एंड मदर्स ब्रदर और अपने मामा जी का, and rushed in the opposite direction, और वो विपरीत दिशा में दौड़ गए थे बच्चों। This sentence in the text shows us that the Ignatius family did not have any time to discuss and plan their course of action after the tsunami struck. तो इन सेंटेंसेस से, इन वाक्यों से हमें ये पता लगता है बच्चों कि उनके पास सुनामी से बचने के लिए पहले प्लान करने के लिए कोई भी समय नहीं था। आगे चलते हैं question number thirteen. How are मेघना एंड अलमास स्टोरीज सिमिलर? कि मेघना और अलमास की स्टोरी जो है वो सिमिलर कैसी है, देखते हैं। Both Meghna and Almas lost their parent, दोनों ने ही अपने माँ बाप को खो दिया था, दोनों ही के पेरेंट जो थे वो सुनामी की चपेट में आ गए थे। मेघना saved herself by a wooden door, मेघना ने अपने आप को कैसे बचाया, वुडन डोर से, and Almas by a wooden log, उसने वुडन लॉग से अपने आप को बचाया और वो किनारे पर पहुँचे, रीच the शोर। आगे चलते हैं fourteenth, What are the different ways in which Tilly's parents could have reacted to her behavior? कि कौन-कौन से ऐसे तरीके हो सकते हैं कि जिस हिसाब से टिली के जो पेरेंट्स थे वो रिएक्ट कर सकते थे। What would you have done if you were their place? आप क्या करते आप अगर टिली के पेरेंट्स की जगह पर होते? आंसर देखते हैं। Tilly's parents could have ignored her. Tilly के पेरेंट्स जो थे उसको इग्नोर कर सकते थे, यानी उस पर ध्यान नहीं दे सकते थे, ठीक है। स्कोल्डेड हर, उसको डांट सकते थे, और taken her to be ill and so on, और ऐसा उनको महसूस हो सकता था कि ये झूठ बोल रही है या ऐसा कुछ और रिएक्ट कर सकते थे। I would have done the same thing what her parents did, तो मैं क्या करता, हम भी ये, मैं भी यही करता जो उसके पेरेंट्स ने किया। आगे चलते हैं fifteen question. If Tilly's award was to be shared, अगर टिली का अवार्ड जो है वो शेयर किया जाए, ठीक है, who do you think, आप क्या सोचते हैं, she should share it with her parents और हर ज्योग्राफी टीचर, उसको अपना अवार्ड किसके साथ शेयर करना चाहिए, अपने पेरेंट्स के साथ शेयर करना चाहिए या फिर अपने ज्योग्राफी टीचर के साथ शेयर करना चाहिए। आंसर देखते हैं। इन my opinion, मेरे विचार से, Tilly should share it with her geography teacher, उसको अपनी ज्योग्राफी की जो टीचर है उनके साथ शेयर करना चाहिए, because हम, क्योंकि उन्हीं की वजह से she could understand the sign of tsunami, उन्हीं की वजह से वो सुनामी के बारे में जान पाई, ठीक है। और उन्होंने क्या किया, टिली ने क्या किया, बहुत सारे लोगों का जीवन बचाया था। आगे चलते हैं बच्चों।
Last question, what are the two different ideas about why so few animals were killed in the tsunami? कि दो ऐसे आइडियाज़ कौन से हैं जिसकी वजह से ये पता लगाया गया था कि जानवर जो थे वो सुनामी की चपेट में बहुत कम आए थे। ठीक है, which idea do you find more believable? कौन से आइडिया पे आपको ज़्यादा यकीन है? आंसर देखते हैं। The first idea is that animals have a sixth sense. पहला आइडिया क्या था, हमने स्टोरी में पढ़ा था कि एनिमल्स के पास क्या होता है, छठी इंद्रिय होती है, सिक्स सेंस होता है। And they know when the earth is going to shake, और उनको ये पता लग जाता है, उनका आभास हो जाता है कि पृथ्वी में कब कंपन होने वाला है। द सेकेंड इज दैट, दूसरा कारण है दैट सम एक्सपर्ट्स बिलीव, कि कुछ विशेषज्ञों का यह मानना है, वो ये विश्वास करते हैं that animals more acute hearing helps them hear और फील द अर्थ वाइब्रेशन, कि जो एनिमल्स होते हैं उनकी श्रवण शक्ति इतनी प्रखर होती है, इतनी तेज होती है कि उसकी वजह से वो क्या होता है, अर्थ में जो वाइब्रेशन होता है, पृथ्वी में जो कंपन होता है, उसके बारे में उनको आभास हो जाता है। The second idea I find more believable, तो दूसरा आइडिया आई थिंक ज़्यादा विश्वसनीय है। तो इस तरीके से बच्चों आपको सारे क्वेश्चन एंड आंसर्स कर लेने हैं। आई होप बच्चों आपको चैप्टर अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो सारे क्वेश्चन आंसर्स, वर्ड मीनिंग सब कुछ कर लेना है और इनको लर्न भी कर लेना है। ओके, तो मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Thank you.